जय हिंद एस्पिरेंट्स, मैं रूबी ठाकुर स्वागत करती हूं आप सबका SSBCrackExams चैनल पर। तो आज मैं आप सबसे बात करने आई हूं एक नए करंट अपडेट पर एंड आज का जो टॉपिक है that is related to trafficking case in Nicaragua flight. तो जानेंगे आज के पूरे लेक्चर में कि क्या है ये पूरा का पूरा केस। सो एक चार्टर प्लेन जो कि वापस आया है दो सौ छिहत्तर, टू सेवेंटी सिक्स passengers लेके वापस लैंड हुआ है Mumbai में एंड यही चार्टर प्लेन चार दिन के लिए रोका गया था फ्रांस में एंड इसके पीछे जो रीजन था दैट वाज एक सस्पेक्ट जो कि था ह्यूमन trafficking के रिलेटेड। सो जो माना गया इस पर्टिकुलर जो flight में सारे के सारे passengers थे, मोस्टली जो young man that is around forty years, eighty five percent लोग इसी के अंदर थे। सो चलिए जानेंगे पूरे के पूरे वीडियो में कि सारी डिटेल्स इसके रिलेटेड है क्या। सो, हुआ ऐसा कि एक flight जो कि आ रही थी उसको रोका गया इन फ्रांस ओनली, वो भी फ्रेंच पुलिस ने इंटरवीन किया बिकॉज ये जो पर्टिकुलरली flight थी लैंड हुई that is at airport in Vatry for a technical stop over and route to Nicaragua from a Dubai. And उसी के बीच में एक टिप सामने आई कि हो सकता है कि ये पर्टिकुलर जो flight जा रही है इसका साथ कहीं ना कहीं लिंक ह्यूमन trafficking के रिलेटेड है। So after authorities launched a judicial investigation into the conditions and purpose of the trip while a unit specializing in organized crime started investigated suspected human trafficking. उसी के बाद पूरे जो ओवरऑल टोटल जो इसके अंदर passengers थे they were around 303 Indian passengers, जिनमें से 11 अनअकंपनीड माइनर्स भी थे and on board when the flight landed at a Vatry airport. जो प्लेन जो इसको ऑपरेट करता है, जो मेन इसकी जो है that was by operated by a Romanian charter company Legend Airlines. अब चार्टर प्लेन जब वापस आया Mumbai में तो अराउंड 276 passengers उसमें ऑलरेडी ऑन बोर्ड थे बिकॉज कुछ 25 लोगों ने इंक्लूडिंग 2 माइनर्स ने उन्होंने इच्छा जताई कि वो वहीं रहेंगे न France only and they ask to for asylum in France only, इसलिए उन्होंने flight को वापस बोर्ड नहीं किया गया। हालांकि दो लोगों को जो है फ्रेंच पुलिस ने कस्टडी में जो जज के सामने भी उनको प्रोड्यूस किया, जो कि एक विटनेस की तरह उनको लेके गए। साथ ही फ्रेंच पुलिस का कहना यह है कि they got an anonymous tip that the plane could be carrying human trafficking victims. Done. और जब पता किया, जब flight वापस आई तो उसमें ये सामने आया कि 70% जो passengers हैं इसमें they are from the Punjab only and उन्होंने अपने सरनेम्स या सेकंड नेम्स उन्होंने सबमिट करा दिए हैं। साथ ही जो सेकंड बिगेस्ट ग्रुप जो लोग जहां से आए हैं that is the 65 persons from Gujarat only. Some from the state may have stayed back in France seeking asylum. ये गुजरात पुलिस का कहना है। तो मैक्सिमम जो देखे गए that is by the Punjab and उसके बाद जो पाए गए that is from the Gujarat.
As per sources, the Indian security agencies possible mastermind जो नाम आया है इसके पीछे that is the Shashi Kiran Reddy. ये नाम पहले भी हम एक बार डिंगुचा केस जो कि डिंगुचा केस जो कि डिंगुचा एक विलेज है जो कि गुजरात में है, 2022 में ये केस हुआ था, ये नाम उस टाइम पर भी हमने सुना था। बात करें शशि किरण रेड्डी क्या है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक केस हुआ था, दैट इज एक विलेज से एक पर्टिकुलर फैमिली बिलोंग करती थी जिसमें जो, अ, नाम थे दैट वाज पूरी फैमिली, जगदीश, उनके वाइफ वैशाली और दो बच्चे, इनकी डेड बॉडीज पाई गई थी यूएस बॉर्डर के 12 मीटर अवे। अब ये जो शशि किरण रेड्डी हैं, he was based in Hyderabad, वहां से ये बिलोंग करते हैं मेनली, जो आज तक हमें पता लगा है। तो ये जो पर्टिकुलर फैमिली है ये भी इसी पर्टिकुलर ट्रैफिकिंग के शिकार हुई थी एंड इनकी बॉडीज मिली थी हमें यूएस बॉर्डर के पास। Later US authorities informed agencies in Canada about the family. उसी के बाद Shashi Kiran Reddy named emerged in the connection with that case also. और पता ये लगा उस टाइम पे कि ये जो पर्टिकुलर नाम है शशि किरण रेड्डी, ये पिछले 15 साल से स्मगलिंग नेटवर्क चला रहे हैं। इसीलिए जो अभी भी ये केस सामने आया उसमें भी यही माना जा रहा है कि इस केस के पीछे भी इनका मास्टरमाइंड है, ये इनका ही हाथ है। So that was related to a trafficking case. अभी तक सारी डिटेल सामने नहीं आई है। Uh, बिल्कुल जो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज है they are doing the investigation in this particular case. So that's all for this particular update. अभी आपके स्क्रीन में है कुछ कोर्सेज फॉर ssb interview, तो आप इनमें ज्वाइन कर सकते हैं। हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं। साथ ही these are the courses for NDA, CDS, AFCAT and you can enroll in this particular courses. While enrolling you can use this discount code जो कि है वॉरियर 10। जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे you will get 10% off on all that particular course. So thank you so much for watching this video lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।